घटना को emu war या the great emu war के नाम से जाना जाता है, जो ऑस्ट्रेलिया में एक रहस्यमय तरीके से घटी थी और जिस घटना ने सबके होश उड़ा दिए। किसी ने सच ही कहा है कि जब प्रकृति अपना गुस्सा दिखाने लगती है तो उससे लड़ना बड़ा ही मुश्किल हो जाता है, जैसा कि साल नाइनटीन थर्टी टू में हुआ। साल था नाइनटीन थर्टी टू और महीना था नवंबर का। साल नाइनटीन थर्टी टू में दो नवंबर को एक घटना घटी थी। वो दिन भी और दिन की तरह ही आम था। सूरज अपनी चमक फैलाए हुए आसमान में चमक रहा था। किसान अपनी खेती में लगे हुए थे। वो किसान आम किसान नहीं थे। दरअसल जो किसान खेतों पर काम कर रहे थे वो अभी अभी हुए प्रथम विश्व युद्ध से रिटायर आर्मी के लोग थे, जिनको सरकार ने खेती के लिए जमीनें दी थी और वो आर्मी से रिटायर सैनिक अब एक किसान बन गए थे और खेती करने लग गए थे। तो उस दिन भी वो खेती के काम में लगे हुए थे। चारों तरफ शांति छाई हुई थी, बट उनको क्या पता था कि जो शांति चारों तरफ छाई हुई है वो शांति तूफान से पहले की शांति है। उन किसानों को तो यह भी नहीं पता था कि उनके साथ क्या होने वाला है। वो तो जस्ट खेती के काम में लगे हुए थे। लेकिन तभी अचानक उन किसानों के सामने एक भयानक मंजर खड़ा हो गया। उन किसानों पर उन पक्षियों ने हमला कर दिया। वो कोई आम पक्षी नहीं थे, ये जो हम कबूतर या फिर जो चिड़िया देखते हैं, वो थे the giant bird emu. जी हाँ, वो पक्षी जो उन किसानों पर हमला करने आए थे वो थे द खतरनाक बर्ड एमू। ओह, <laughs> ये क्या बोल रहा हूँ मैं, द खतरनाक बर्ड एमू। वो थे the dangerous bird emu. और एमू पक्षी कितना खतरनाक होता है ये तो सभी को पता है। और वो एमू बर्ड कोई एक दो या फिर दस बारह नहीं थे। वो पक्षी जो किसानों पर हमला करने आए थे वो पूरे के पूरे बीस हजार पक्षी थे। जी हाँ, वो बीस हजार पक्षियों का एक झुंड था जो उन किसानों पर हमला करने आया था। ये घटना जिस जगह पर घटी थी उस जगह का नाम था ऑस्ट्रेलिया। आपने इंसान और इंसान के बीच की लड़ाई को देखा होगा, लेकिन क्या कभी आपने पक्षी और इंसानों के बीच की लड़ाई को देखा या सुना है? नहीं सुना ना। लेकिन ऐसी लड़ाई असल में हो चुकी है। वो हुई थी आज से अट्ठासी साल पहले, यानी कि साल नाइनटीन थर्टी टू में।
अभी अभी तो ऑस्ट्रेलिया में प्रथम विश्व युद्ध समाप्त ही हुआ था और प्रथम विश्व युद्ध के बाद छिड़ गई प्रकृति और इंसानों के बीच जंग। यह मिस्टीरियस घटना साल नाइनटीन थर्टी टू की है, जिसके बारे में जो भी सुनता है वो हैरान हुए बिना नहीं रहता। और मैं ये दावे के साथ कह सकता हूँ कि आप भी इस घटना को सुनकर हैरान हो गए होंगे, अगर नहीं हुए तो अब हो जाओगे। प्रथम विश्व युद्ध के बाद जो रिटायर सैनिक किसान बन गए थे वो खेती करने का काम बड़े आराम से करने लगे थे, लेकिन तभी वहां उन विशालकाय जंगली पक्षी एमू का हमला हो गया। और मैं आपको बता चुका हूं कि वो एमू पक्षी कोई एक दो नहीं बल्कि बीस हजार थे। वो एमू का झुंड रोजाना आता और किसानों की फसलों को बर्बाद करके चला जाता। इतना ही नहीं, उन पक्षियों ने किसानों ने जो खेत की रक्षा के लिए खेतों के चारों तरफ फेंसिंग लगाई थी उसे भी तोड़ दिया और ऐसा वह पक्षी रोजाना करने लगे। जब ऐसा अक्सर होने लगा तो उन किसानों ने उन पक्षी से छुटकारा पाने के लिए अपना एक ग्रुप बनाया और पहुंच गए वहां के रक्षा मंत्री के पास अपनी अपनी अपीलें लेकर के। तब वहां के रक्षा मंत्री ने उन किसानों की बातों को सुना तो उसने मशीन गन से लैस सेना की एक टुकड़ी को भेजा ताकि वो किसानों को एमू के हमले से बचा सके। फिर सरकार द्वारा भेजी गई सेना ने एमू को भगाने वाला ऑपरेशन शुरू किया और ये ऑपरेशन करीब छह दिन चला। अब आप सोच रहे होंगे कि इन पक्षियों से तो वह सैनिकों की टोली आसानी से जीत गई होगी, तो मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं कि उस दिन उन पक्षियों ने हम इंसानों को बड़े बुरे तरीके से हराया था। जी हाँ, उन पक्षियों ने मशीन गन से लैस सैनिकों से जीत हासिल कर ली। अब आप यही सोच रहे होंगे कि कैसे जीते वो पक्षी, तो चलिए हम आपको पूरी स्टोरी बताते हैं। जब सैनिक मशीन गन लेकर वहां पहुंचे तो उन्होंने पचास एमओ को एक झुंड देखा, लेकिन जब तक वो उन मशीन गन से उन पर हमला करते तब तक वे पक्षियों का झुंड समझ गया कि उन पर हमला होने वाला है और वो पक्षी वहां से तेजी से भाग निकले और मशीन गन की रेंज से दूर हो गए। चार नवंबर उन्नीस सौ बत्तीस को भी कुछ ऐसा ही वाकया हुआ। सैनिकों ने दोबारा करीब एक हजार पक्षियों का झुंड देखा और वो सैनिक उन मशीन गन से उन पक्षियों पर हमला करने ही वाले थे कि तभी सभी मशीन गन्स जाम हो गई और जब तक मशीन गन ठीक हो पाती तब तक आधे से ज्यादा एमू वहां से भाग गए थे। मानो प्रकृति भी उस दिन उन एमू पक्षियों की मदद कर रही हो। हालांकि फिर भी सैनिकों ने करीब बारह एमू को मार गिराया, लेकिन जैसे ही ये बात एमू को पता लगी कि उनके साथी एमू मारे गए हैं तो पक्षी पहले से भी ज्यादा सतर्क हो गए। कहा जाता है कि उन एमू ने अब सैनिकों के हमलों से बचने के लिए खुद को छोटे छोटे समूह में डिवाइड कर लिया था और ये जानकर शायद आप चौंक जाए कि उन एमू के झुंड में से हर एक एमू उन सैनिकों पर नजर रखता था ताकि उन पर हमला ना हो सके और अगर उन पर कोई हमला करता है तो बाकी एमू को भी सतर्क कर दें और वहां से भाग निकलें। इस लड़ाई के दौरान उन पक्षियों का झुंड उन सारी फसलों को बर्बाद करता रहा। कहा जाता है कि छह दिन के इस ऑपरेशन में सैनिकों द्वारा उन पक्षियों पर ढाई हजार राउंड फायर किए गए थे, लेकिन बीस हजार एमू में से वह सैनिक मुश्किल से ही करीब पचास एमू को मारने में सफल हुए।
आखिरकार सरकार ने तंग आकर सेना को वापस बुला लिया। लेकिन जब खेतों और किसानों पर एमू के हमले काफी तेज हो गए तो एक बार फिर इकतीस नवंबर को सेना ने ऑपरेशन शुरू किया। हालांकि पिछली बार की तरह उन एमू ने उन सैनिकों को खूब परेशान किया और उन्हें वहां से भागने पर मजबूर कर दिया। कहते हैं कि सेना द्वारा चलाए गए इस ऑपरेशन के इंचार्ज मेजर मर्डिथ ने कहा था कि अगर उनके पास भी एमू पक्षियों की एक डिवीजन होती और वो एमू पक्षी गोली चला सकते तो दुनिया की किसी भी मिलिट्री का सामना कर सकते थे। इस घटना को emu war या the great emu war के नाम से जाना जाता है, जो ऑस्ट्रेलिया में एक रहस्यमय तरीके से घटी थी और जिस घटना ने सबके होश उड़ा दिए। किसी ने सच ही कहा है कि जब प्रकृति अपना गुस्सा दिखाने लगती है तो उससे लड़ना बड़ा ही मुश्किल हो जाता है, जैसा कि साल नाइनटीन थर्टी टू में हुआ था। तो वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thanks for watching this video.